ज़्यादा पे करते हो, वो कम प्रीमियम के कारण आपका जो नेट रिटर्न है वो बेटर हो जाता है। जो आपका यहाँ पर जैसे पैसा डबल होने के चांसेस ज़्यादा जो है वो यहाँ हो जाते हैं। लेकिन वो तभी होते हैं अगर मार्केट की मूवमेंट आएगी इधर को फास्ट, बहुत हाई मोमेंटम के साथ। अगर मार्केट का मोमेंटम स्लो हुआ तो आपके पैसा डबल होने के चांसेस कम हो जाएंगे, बिकॉज मार्केट का मोमेंटम से भी फास्ट थीटा का स्पीड होगी, थीटा डिके होगा। तो मार्केट मोमेंटम थीटा डिके से भी फास्टेस्ट होना चाहिए, तभी आपको बेनिफिट ये होगा कि आपका यहाँ पे आरओआई अच्छा हो जाएगा। उसके लिए जनरली आपको क्या करना चाहिए, आपको थोड़ा सा एक्सपायरी दूर की रखनी चाहिए। एक्सपायरी दूर की होगी तो आपका थीटा डिके इस केस में कम होगा। थीटा डिके भी जैसे जैसे एक्सपायरी नज़दीक आती है थीटा डिके की स्पीड बढ़ जाती है। उसमें भी OTM में थीटा डिके की स्पीड ज़्यादा तेज़ी से बढ़ते हैं और O T, ATM या ITM के केस में थीटा डिके की स्पीड स्लो बढ़ती है। तो अगर एक्सपायरी नज़दीक आती रहती है, OTM बहुत जल्दी जीरो पे पहुंच जाते हैं ऑलमोस्ट।